नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, Arth Parkash TV में आपका स्वागत है। किसी ने कहा है जीना है तो जी, जीने की तरह जीने का महज इल्ज़ाम ना ले। हमारे साथ आज विधायक मोहनलाल बड़ोली हैं, जो कि bjp के टिकट पर पहली बार राई विधानसभा क्षेत्र से विधानसभा में पहुंचे हैं। उनके व्यक्तिगत जीवन और उनकी राजनीतिक जीवन से लेकर उनके संकल्प को लेकर आज हम उनसे बात करेंगे। सबसे पहले आपका स्वागत है Arth Parkash TV में।
आपका मैं धन्यवाद करता हूं कि आपके चैनल पर आज मेरे को आपने मौका दिया है और मैं आपके सभी दर्शकों का भी धन्यवाद करता हूं जो आपके चैनल को देखते हैं।
आप राई विधानसभा क्षेत्र से चुनकर आए हैं, एक ऐसी सीट जिस पर एक तरह से पैतृक, एक तरह से आप कहिए कि खानदानी लोगों का ही कब्जा रहा है। आपने पहली बार इस किले को कैसे फतह किया, इसके बारे में जानना चाहते हैं।
ये फतेह राई विधानसभा की जो जनता है, जो उन लोगों से तंग आ चुकी थी, ये उन सभी लोगों की जीत है। और इसमें तो मैं भारतीय जनता पार्टी का एक मैं साधारण सा कार्यकर्ता, जो शुरुआत से ही भारतीय जनता पार्टी की राजनीति की और संघ का स्वयंसेवक रहा और जो भी कार्य दूसरी पार्टियों के शासन में भी देखे और अपनी जो पाँच साल का चौदह से लेके उन्नीस तक का शासन मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी का रहा, उसमें भी बहुत से काम देखे हैं। और जनता की जो सोच रहती है सरकार के प्रति, काम के प्रति, वो सब मेरे को ज़मीनी स्तर पर सारी हकीकत का पता है। वो सारे काम पूरे करने का मेरा एक सपना है, उसको जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया है तो मैं उनको पूरा करने का काम करूंगा।
हर क्षेत्र में बदलाव आ रहा है, तरीके बदल रहे हैं, चाहे वो राजनीति है चाहे वो बिजनेस है। राजनीति में जो एक नए तरह का बदलाव खासकर मोदी जी के आने के बाद आया है, कौन सा ऐसा बदलाव है जो आपके दिल के सबसे करीब है, जो चाहते हैं कि उस पर आप अमल करेंगे?
मोदी जी का भी सपना है और हमारा जो संघ में इतना लंबा जीवन हमने जिया है, वहाँ से जो संस्कार मिले हैं, सबसे पहले अपने देश के लिए काम करना चाहिए, अपने प्रदेश के लिए काम करना चाहिए, अपने समाज के लिए काम करना चाहिए। ये प्रेरणा हमें मिली है, वो मोदी जी के जीवन से वो सारी मिलती है। एक साधारण परिवार का जन्म लेकर और उन्होंने इतने ऊंचे स्थान को हासिल किया है और इतनी लंबी राजनीतिक लड़ाई को लड़ा है, उनके जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है और उसी प्रकार का अपना भी जीवन रहा है। जो मोदी जी की सोच है नए भारत का निर्माण, उसी सोच को आगे बढ़ाने के लिए ऐसी ही हमारी राई विधानसभा है। इसमें हमारा एक तरफ उत्तर प्रदेश लगता है, दिल्ली देश की राजधानी है, वहाँ से हमारी विधानसभा लगती है, तो उसको एक नया स्वरूप जो मोदी जी का सपना है कि हर अपने देश की पहचान होनी चाहिए, अपने प्रदेश की पहचान होनी चाहिए। हरियाणा प्रदेश हरी की भूमि है और जब हम दिल्ली से हरियाणा प्रदेश में प्रवेश करते हैं तो ऐसी फीलिंग नहीं आती कि हम दिल्ली से हरियाणा में प्रवेश किया है। तो मेरी सोच है कि अभी बारह लेन का जो हाईवे बनेगा, उसके बाद कुंडली जो एक पंचायत थी उसको मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने नगर पालिका का दर्जा दिया है। तो वहाँ पर जो नगर पालिका का एरिया नेशनल हाईवे को टच करेगा वो लगेगा ऐसा। मेरी योजना इस प्रकार की है, सरकार की भी योजना है, सरकार के सहयोग से कि आने वाले हर व्यक्ति को लगे कि मैं हरियाणा प्रदेश में प्रवेश किया है। और हरियाणा प्रदेश का जो एक हरी की भूमि हरियाणा है, उसी का आनंद उन लोगों को मिले, इस प्रकार की योजना है। इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश से केजीपी का जो निर्माण हुआ है, एक पुल वहाँ से एक प्रवेश करेगा हरियाणा में। एक पुराना जो मेरठ हाईवे है, गढ़ मरिकपुर गांव है, वहाँ से भी हमारे हरियाणा पर प्रवेश जो रोड करता है, वहाँ पर इस प्रकार की सुंदरता बनाने का काम करेंगे, जिससे आने वाले व्यक्ति को लगे कि हमने हरियाणा प्रदेश में प्रवेश किया है।
एक सवाल ये उठता है कि जो एनसीआर क्षेत्र के जैसे नोएडा है, गुरुग्राम है, वो एक बहुत एक अंतर्राष्ट्रीय उस पे छवि उस पे आ गए हैं शहर के रूप में, लेकिन अभी भी जो आपका राई और सोनीपत का क्षेत्र है वो उस तरह से प्लान एक इंडस्ट्रियल एरिया नहीं बन पाया है।
हमारा कुंडली के नाम से बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है, राई के नाम से भी इंडस्ट्रियल एरिया है और नाथूपुर सबोली में भी एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है। और एयरपोर्ट गुड़गांव में की तरफ था और इसलिए उसका भी एक बहुत बड़ा रीज़न रहा है कि वहाँ विकास के काम ज़्यादा हुए हैं। मेट्रो जो पलवल तक पहुँच गई है, उधर तो गाज़ियाबाद तक पहुँच गई है, उधर बहादुरगढ़ पहुँच गई है, लेकिन सोनीपत की तरफ मेट्रो नहीं आई। ये भी एक पिछड़ने का बहुत बड़ा कारण रहा है, क्योंकि जब तक रास्ते बढ़िया नहीं होंगे, आने जाने की कनेक्टिविटी बहुत बढ़िया नहीं होगी, तो लोग व्यापार करने के लिए नहीं आते। तो मेरी सोच है कि जिस प्रकार से मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने बजट में रखा है कि पानीपत तक मेट्रो का विस्तार होगा और उसके बाद हमारे एरिया में भी उसी तर्ज पर विकास के काम हो गए। हमारे राई विधानसभा एक जो गुड़गांव के अंदर विकास हुआ है, उससे बढ़िया और नया विकास राई विधानसभा में होगा, उसी तर्ज पर होगा और आधुनिक तरीके से होगा। जैसे हमारे एजुकेशन सिटी का निर्माण हो रहा है, यहाँ पांच एजुकेशन सिटी के अंदर पांच यूनिवर्सिटी आज वर्किंग में हैं चार यूनिवर्सिटी और शिखर आएंगी तो उसके बाद यहाँ बहुत बड़ा एक हब शिक्षा का भी बनेगा और राई विधानसभा एक बहुत आदर्श विधानसभा बनेगी।
एक सवाल मैं किसानों की बात पर करूंगा कि एक तरह से जो कहा है मोदी जी ने कि 2024 तक किसानों की आय आमदनी होगी, लेकिन आप अगर वस्तु स्थिति देखें, आज किसान की जो लागत है और जो उसकी आमदनी है उसका जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है, दूर लग रहा है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है। क्या लगता है कि ये सिर्फ एक महज इस तरह से बदलाव आ सकता है?
ये भारतीय जनता पार्टी का एक मिशन है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक टारगेट सेट किया है कि 2024 तक किसान की आमदनी को डबल करेंगे। ये निश्चित रूप से डबल होगी और बहुत सारी फसलें ऐसी एक पॉलिसी के तहत जिन फसलों के बोने से किसान की इनकम आज की डेट में भी डबल हो रही है। जो पहले जो इनकम उन फसलों में किसान की होती थी, उससे मोदी जी की पॉलिसी की वजह से वो डबल हुई है और 24 तक निश्चित रूप से किसान की आमदनी डबल होगी। जो किसान की फसल पर जो लागत लगती है उस लागत को हम कम करेंगे और उसकी लागत के अनुसार जो उसका स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर जो रेट तय करती है सरकार, वो किसानों को मिलेगा।
आपका संकल्प क्या है? सबसे पहले अगर हम ये देखें कि हरियाणा नंबर वन की बात हमेशा से होती रही है, आपका अगले एक साल के लिए 2020 के लिए क्या संकल्प?
मेरा संकल्प यही है कि मेरी जो राई विधानसभा के बेरोज़गार युवक हैं उनको सबको रोज़गार मिल जाए और जो शिक्षा का स्तर जिस प्रकार से सरकारी स्कूलों में होना चाहिए उस प्रकार से उसको डेवलप करने की योजना है। और जब तक शिक्षा सबको नहीं मिलेगी जब तक देश का विकास नहीं हो सकता। शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जिससे हमारे देश की गरीबी दूर हो सकती है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे मोहनलाल बड़ोली जो कह रहे थे कि शिक्षा और रोज़गार उनके महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, उन्हीं पर वो काम कर रहे हैं। और वाकई जब आप शिक्षा का प्रसार करेंगे तो उससे समाज बढ़ता है, उससे राज्य बढ़ता है और उससे देश आगे बढ़ता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आप बने रहें Arth Parkash TV के साथ।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।